दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कच्चे केले और उसके फायदों के भारे में क्या आप जानते हैं कच्चा केला दवाईयों का बाप है? आज हम एक ऐसा टॉपिक लेकर आए हैं केले के विशह में जिसे सुनकर आप हैरान हो जाएंगे पर एक सवाल, क्या आप जानते हैं कि कच्चा केला दवाईयों का बाप है? पका हुआ केला तो हम सभी खाते हैं, पर आज हम आपके लिए कच्चे केले से मिलने वाले फायदों के बारे में एक वीडियो लेकर आए हैं केला कई बच्चों का मनपसंद फ्रूट है, वैसे सारे उम्रे के लोग बड़े चाव से केले को खाते हैं कोई इसका शेक बना कर पी जाता है, तो कोई इसकी बनाना चाट बना कर खा लेता है अदिकतर बोगों को केला खाना पसंद है पर बहुत अधिक लोग केले के फायदे से अंजान है कच्चा केला कई लोग घर में लेकर आते हैं, सबजी बनाकर खा जाते हैं और उनको इसके फायदों का, इसके गुड़ों का कुछ भी पता नहीं चलता कच्चा केला में पोटेशियम भरपूर मातरा में पाय जाता है दोस्तों जो हमारे शरीर में इम्म्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है जिससे कि हम जल्ली विमार नहीं होते हैं और हम दिन भर एक्टिव रहते हैं इसमें विटामिन B6, विटामिन C ज्यादा पाय जाते हैं ये एंटी आक्सिडेंट का विस्रोथ होता है जो की कोशिकाओं को पोशन देता है और इसमें सेहत मंद स्टार्ज की मातरा भी पाय जाती है कच्चा केला आप पके केले की तरह भी खा सकते हैं अगर चाहें तो आज कल की जिन्दगी भाग दोड़ भरी हो गई है हमारे पास अपनी सेहत की देख भाल करने का टाइम तक नहीं है अगर ऐसे में हम छोटे छोटे नुस्खे या छोटे छोटे इलाज करें जैसे कि कच्चा केला तो हम सभी प्रकार की बिमारियों का इलाज खुद ही कर सकते हैं एक कच्चा केला हर रोज खाने से आप कितनी बिमारियों से बस सकते हैं आज हम आपको बताने जा रहे हैं आप सभी प्रकार के दवाई लेने के बजाए सिर्फ कच्चा केला हर रोज खाएंगे तो दवाईयों से अधिक काम करेगा क्योंकि कच्चा केला दवाईयों का पाप है तो आईए जानते हैं कच्चे केले के और फायदों के बारे में वजन कम करने के लिए काम आता है कच्चा केला जी हाँ दोस्तों आज कल ज्यादा लोग मोटापे से परिशान है क्योंकि वे लोग जानते हैं कि अगर मोटापा बढ़ेगा तो कई सारी बीमारियां घेर लेंगी ऐसे में कच्चा केला बहुती फायदे मन्द खाना हो सकता है क्योंकि इसमें फाइबर के मातरा ज्यादा होती है शरीर में जमी अनावशक फैट, सेल्स को और अशुधियों को साफ कर देता है जिससे फैट बर्न हो जाता है और वजन बढ़ने की परिशानी से हमें मुक्ति मिल जाती है डायविटीज के मरीजों के लिए वर्दान है कच्चा केला कच्चे केले को खाने से डायविटीज के रोगियों को बहुत अधिक फायदा मिलता है आज बहुत अधिक मातरा में लोग डायविटीज से पीडित है इसे कंट्रोल करना बहुत अधिक जरूरी होता है अगर हमें स्वस्थ रहना है तो अगर किसी को मधुमेह रोग की शुरुवात है तो वो कच्चा केला हर रोज अपने सेवन में शामिल करे तो डायविटीज जड़ से खत्म हो जाएगी और उसका बलड शुगर लेवल बिलकुर कंट्रोल रहेगा और इस प्रकार के समस्या का सामना ही नहीं करना पड़ेगा कब्स कच्चे केले को खाने से जिन लोगों को कब्स की दिक्कत रहती है उनकी कब्स की समस्या दूर हो जाती है कब्स का मुखे कारण है हमारी पाचन क्रिया का सही नहीं होना जिसका कारण है हमारा खान पान जो की खराब हो चुका है अगर हम कच्चे केले का रोजाना सेवन करते हैं तो हमारी आते विश्मुक्त रहती हैं जिससे हम कब्स की प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होती और हमारी आतों की अच्छी तरह से सफाई हो जाती है क्योंकि इसमें फाइवर और श्टार्च की मातरा बहुत अधिक होती है जो क कब्स को दूर कर पेट की सफाई करता है पिंपल्स कच्चे केले को खाने से चेहरे से पिंपल्स साख हो जाते हैं कील मुहा से होना खान पान या बाड़ी में हार्मोन स्चेंज की वज़य से होता है हमें 8-10 गिलास पानी हर रोज अवश्चे पीना चाहिए और इसके साथ ह हमें कच्चे केले का हर रोज सेवन करना चाहिए इससे हमें पिंपल्स की समस्या का कभी जीवन में सामना नहीं करना पड़ेगा कच्चे केले को खाने से हीमोगलोबिन बढ़ता है क्योंकि इसमें B6 होता है जो की खून की कमी को पूरा करता है पोटेशियम का खजाना है कच्चा केला कच्चे केले को खाने से हमारी मांसपेशियां और नर्वस सिस्टम सही रूप से काम करते हैं क्योंकि इसमें पोटेशियम की अधिक मातरा होती है कच्चे केले को खाने से हमारी हड्डियां मजबूत होती है क्योंकि इसमें केलशियम भरपूर मातरा में पाय जाता है कैंसर कच्चे केले को खाने से कई बीमारियां तो दूर होती ही है साथ ही हम कैंसर जैसी गंभीर बीमारी से भी बच जाते हैं क्योंकि ये कैंसर सेल्स को खत्म कर सकता है कच्चा केला पेट की समस्याओं से भी बचाता है इसके खाने से हमारा पाचन तंत्र सही रूप से कारे करता है क्योंकि ये पाच्चे करसों को सही रूप से पचाने में मदद करता है दोस्तों आप कच्चे केले का सेवन करके इस से होने वाले फायदों को उठा सकते हैं और बहुत सी बिमारियों को अपने जीमन से बाहर निकाल सकते हैं आपको इन बिमारियों का अपने जीमन में कभी भी सामना नहीं करना पड़ेगा तो दोस्तों आशा करते हैं कि ये जानकारी आप सब को पसंद आई होगी आज ही इस्तिमाल करना शुरू करें कच्चा केला, पके केले के साथ साथ कच्चे केले का भी सेवन करें ये बड़ा ही फायदे मन्द होगा और इस वीडियो में दी गई जानकारी को केवल अपने तक्सी में इतना रखें अपने फ्रेंड्स, फैमिली, रिलेटिव्स के साथ इस वीडियो को शेर करें ताकि वो भी स्वास्थलाब पासकें आज के लिए बस इतना ही दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करिएगा और ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए हमारे पेज को फालो जरूर करें धन्यवाद